आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
भारत में डिस्को संगीत को लोकप्रिय बनाने वाले गायक संगीतकार बप्पी लहरी का मुंबई में इलाज के दौरान निधन हो गया। बप्पी दा के निधन से संगीत और फ़िल्म जगत से जुड़े लोगों ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। अस्सी नब्बे के दशक में भारत में डिस्को संगीत को लोकप्रिय बनाने वाले गायक संगीतकार बप्पी लहरी का मुंबई में इलाज के दौरान निधन हो गया। बप्पी दा के निधन की खबर सोशल मीडिया और विभिन्न राष्ट्रीय न्यूज़ चैनल पर प्रसारित होने की खबर देखकर बप्पी दा के फैंस में शोक का माहौल देखा गया। बप्पी लहरी के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए फ़िल्म निर्माता रंजीत सामा ने कहा कि उनके जाने से संगीत और फ़िल्म जगत को काफ़ी बड़ा नुकसान हुआ है, इसकी भरपाई होना मुश्किल है।
एक तो जैसा वो संगीत देते हैं वैसे उनके बैठने की भी स्टाइल थी। हाथ पकड़ लेना, हाथ को नोच देना, मतलब आराम से कभी उनको मैंने बैठते हुए, मैं करीब एक घंटा उनके साथ था, उछलते कूदते रहते थे। और संगीत को नई दिशा देने में बप्पी दा का सबसे बड़ा योगदान है। और अभी भी उनमें इतनी काबिलियत थी, लेकिन ऊपर वाले ने सत्तर साल की उम्र के अंदर उनको अलविदा कह दिया। और ये हमारी इंडस्ट्री के लिए बहुत ही मायूसी वाली बात है।
बप्पी लहरी के निधन पर शहर की विख्यात प्लेबैक सिंगर सुजाता शर्मा ने कहा कि बप्पी लहरी जहां एक अच्छे म्यूज़िक डायरेक्टर थे, वहीं वे एक अच्छे गायक भी थे। अस्सी के दशक में उन्होंने कई बड़ी फ़िल्मों में संगीत दिया था। सुजाता ने एक गीत से बप्पी दा को श्रद्धा सुमन अर्पित किए।
क्षति तो बहुत हुई है। अभी लता जी के जाने के गम से अभी उभरे भी नहीं थे। इतने में एक और ख़बर जो हमने सुनी है वो बड़ी दर्ददायक है। बप्पी जी का जवाब नहीं, आज हम जो डिस्को जी रहे हैं वो सिर्फ डिस्को उन्हीं की बदौलत जी रहे हैं और ये डिस्को बप्पी दा की देन ही है, उन्हीं की बदौलत डिस्को आया है, जिसको हम है ना पब कहते हैं और डांस वांस करते हैं, जिस रिदम पर डांस करते हैं वो रिदम एग्जैक्टली बप्पी दा ही लेकर आए थे। जितना बप्पी दा सोना पहनते थे उतना ही सोने का उनका संगीत था। प्यार कभी कम नहीं करना, कोई सितम कर लेना, मर जाएंगे आशिक वरना, इतना करम कर लेना, कर लेना।
बप्पी लहरी का असली नाम अलोकेश लाहड़ी था। बप्पी का जन्म 27 नवंबर उन्नीस सौ बावन को पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी में हुआ था। अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती को बॉलीवुड में असली मुकाम बप्पी दा के द्वारा म्यूज़िक डायरेक्शन में तैयार डिस्को डांसर फ़िल्म से मिली थी। फ़िल्म निदेशक सूरज तिवारी ने कहा कि बप्पी लहरी ने बॉलीवुड के साथ साउथ की कुछ फ़िल्मों में भी म्यूज़िक दिया था। उनकी कमी को जल्द भरा नहीं जा सकता।
देखिए, सितारे जो होते हैं और कलाकार जो होते हैं, उनका कभी निधन नहीं होता है। ईश्वर उन्हें बना के भेजता है कुछ काम करने के लिए, समाज में कुछ देने के लिए। तो बप्पी दा ने अपना पूरा योगदान दिया है संगीत को और निश्चित क्षति तो होती है, कोई जाता है तो उसकी भरपाई करना मुश्किल होता है और लोग आते हैं। तो मेरा तो यही मानना है कि उन्होंने अपना काम पूरा किया है, एक से एक बेहतरीन नगमे इंडस्ट्री को दिए हैं और उनका नाम हमेशा अमर रहेगा संगीत इंडस्ट्री में।
बड़ा शोक का विषय है कि हमारे अनमोल हीरे जो पूरे देश की जान थे संगीतकारी क्षेत्र में, वो शायद किसी दूसरे लोक में जा कर के अपनी दुनिया स्थापित कर रहे हैं। अभी लता जी गई हैं, उसके बाद बप्पी दा चले गए। बप्पी दा का असली ठिकाना कलकत्ता में था। ये बंगाली फैमिली से बिलोंग करते थे। इनके फादर संगीत के बंगाली क्षेत्र में अच्छे कलाकार थे और गायक बहुत अच्छे थे वो। तो इनको एक घराना गायकी का मिला। इन्होंने सबसे पहले एक बंगाली पिक्चर में बप्पी लहरी जी ने दादू पिक्चर में गाना गाया। उसके बाद जब फेमस हुए ये गायकी में भी और संगीत की उस दुनिया में जिसमें कि पैर रखने को जगह नहीं थी, अच्छे अच्छे संगीतकार बॉम्बे में थे, इन्होंने अपना एक मुकाम बनाया।
बप्पी लहरी के निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ साथ देश की शख्सियतों के साथ बॉलीवुड जगत से जुड़े लोगों ने शोक व्यक्त किया है। Ajay Bahadur, Sea News Agra.